हेई गईज तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप आई कुन न्यू 7 प्रो में एप्स को लॉक कैसी कर दकते हैं गईज एप लॉक की मदद से आप किसी भी एप को लॉक कर पाएंगे एंड गईज आपकी परमीशन के बिना उस एपको कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा तो आज इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गईज सबसे पहले आपको फॉन की सेटिंग्स में चले जाना है फॉन की सेटिंग्स में जाने के बाद गैस आप नीचे आएंगे तो आपको एक उपशन दिखेगा है यहाँ पर और मैं अपना password डाल लूँगा या फिर fingerprint दे दूँगा तो जल्दी से मैं fingerprint दे देता हूँ अब गाइस कुछ इस तरह का interface दिखी जाएगा आपको तो सबसे उपर है app lock time इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीर option दिखेंगे after the screen is locked and second when the screen is locked और app is closed and third one minute after screen is locked और app is closed तो गाइस आपको second वाला option select कर लेना है यहाँ पर when the screen is locked और app is closed ताकि जब भी आप app को close करते हैं तो यह दुबारा से आपको password मांगेगा तो गाइस जितनी वार भी आप app को open करेंगे तो उतनी वार यह password मांगेगा तो second वाले option को आपको choose कर लेना है इसके बाद guys नीचे आपको सारी apps यहाँ पर show हो जाएंगी जिन आपको भी आप lock करना चाहते हैं simply उनको select कर लेना है यहाँ से तो मैं जल्दी से आप आपको select करके दिखा देता हूँ कुछ आप मैंने already की हुई है तो जैसे कि मैं यहाँ पर play store को select कर लेता हूँ अब guys यह app lock हो चुकी है मैं आपको open करके दिखा देता हूँ जैसे guys मैं play store को open कर रहा हूँ तो यहाँ पर यह lock हो चुकी है अब guys इस app को open करने के लिए या तो मुझे password देना पड़ेगा या fingerprint देना पड़ेगा तो मैं अपना fingerprint निया पर दे देता हूँ और guys आप देख सकते हैं यह app open हो चुकी है तो इस तरह से guys आप IQ new 7 pro में app को lock कर सकते है I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को like कर देना दोस्तों के साथ share कर देना और अगर नए हो तो चैनल को subscribe जरू कर देना मैं मलता आपको next वीडियो में तब तक के लिए keep smiling